नमस्कार, मैं रंजना शुक्ला, आप देख रहे हैं satya Kesari न्यूज और आज की कुछ खास खबरों के साथ आगे बढ़ते हैं। हर कर्मचारी को चाहिए तीन सुरक्षा, ये शब्द ब्रह्म प्रकाश जिला मंत्री महा मजदूर संघ ने श्रम दिवस व विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर कर्मचारियों को संबोधित करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि भारतीय मजदूर संघ सभी राज्य सरकारों व केंद्र सरकारों से मांग करता है कि वे प्रत्येक कर्मचारियों को रोजगार सुरक्षा, वेतन सुरक्षा व सामाजिक सुरक्षा प्रदान करें, ताकि छोटे से छोटा कर्मचारी भी अपना परिवार का जीवन यापन कर सके।
वंदे वंदे देश के हित में करेंगे काम। देश के हित में करेंगे काम। देश के हित में करेंगे काम। भारत माता की भारत माता की भारत माता की। एक ना बस बंद कर दो वीडियो। एक फ़ोटो लो थोड़ा यहाँ नज़दीक से।
सुरजीत राणा को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का सदस्य बनाए जाने पर क्षेत्र में खुशी की लहर। असंध से उषा मदान की रिपोर्ट। सुरजीत राणा को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का सदस्य बनाए जाने पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने स्वागत अनाज मंडी में पहुँचने पर उनका स्वागत किया। इस मौके पर विधायक शमशेर सिंह गोगी व सुरजीत राणा का पगड़ी पहनाकर स्वागत किया गया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं में भारी उत्साह देने देखने को मिला। कार्यकर्ताओं द्वारा मिठाई बांटकर खुशी मनाई गई। पीसीसी सदस्य सुरजीत राणा ने कांग्रेस नेत्री कुमारी सैलजा का धन्यवाद करते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है। कुमारी सैलजा के नेतृत्व में हर रोज कार्यकर्ताओं द्वारा दूसरी पार्टियों को छोड़कर कांग्रेस में आस्था जता रहे हैं। कालका से छाया मल्होत्रा की report. Astrologer Pandit M S Thapliyal Aditya ने बताया कि नवरात्रि में देवी शक्ति माँ दुर्गा के भक्त उनके नौ रूपों की बड़े विधि विधान के साथ पूजा करते हैं। नवरात्रि के समय घरों में कलश स्थापित कर दुर्गा सप्तशती का पाठ शुरू किया जाता है। नवरात्रि के दौरान देश भर में कई जगहों पर मेले लगते हैं। इसके अलावा मंदिरों में जागरण व माँ दुर्गा के विभिन्न स्वरूपों की झांकियाँ बनाई जाती है। नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा करने से लोगों को हर मुश्किल परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। इन नौ दिनों को बहुत ही पवित्र माना जाता है और भक्त नवरात्रि के दौरान उपवास भी रखते हैं। नवरात्रि के अगले दिन दसवीं के दिन दशहरा यानी विजयदशमी का पर्व मनाया जाता है, जो रावण पर भगवान श्री राम की जीत का प्रतीक है।
जम्मू कश्मीर से जोगेंद्र सोहेल की रिपोर्ट। गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर के सीमांत क्षेत्रों में करेंगे रैलियाँ। एक अक्टूबर को राजौरी, दो को उत्तर कश्मीर में आएँगे। विधानसभा चुनाव के लिए तैयार हो रहे जम्मू कश्मीर में सियासी सरगर्मियों को तेज़ी देने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह एक अक्टूबर को प्रदेश के दो दिवसीय दौरे पर आएँगे। इस दौरान वह जम्मू कश्मीर के सीमांत क्षेत्रों में दो रैलियाँ करेंगे। पहली रैली एक अक्टूबर को जम्मू संभाग के राजौरी और दूसरी दो अक्टूबर को उत्तरी कश्मीर में होगी। अमित शाह की जिन इलाकों में रैलियाँ होंगी, वहाँ पर काफ़ी संख्या में पहाड़ी भाषा गुर्जर बक्करवाल रहते हैं। ऐसे में अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग कर रहे पहाड़ी लोगों को उम्मीद लगी है कि गृह मंत्री उनकी मांग को पूरा करने के लिए घोषणा ज़रूर करेंगे। वहीं गुज्जर बक्करवालों को भी अमित शाह से बड़ी ही उम्मीदें हैं। और आज के लिए बस इतना ही। बने रहें satya Kesari खबरों के साथ। नमस्कार।